आपको दिखाने वालों, लोग कहते हैं कि सिर्फ पुलिस में करप्शन चलता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं आया हूँ यहां शिमला में, और शिमला में विजिट करने के लिए आया, मैं गूमने के लिए आया था, और सीन देखिये यहां पर, यह जो एडवेंचर, एपल काउंटर करके लिखा हुआ है, यहां पर एक निशू नाम का बंदा था, जिसने मुझे मुझे मिससेल किया है, और इसमें ऐसा सीन दिया, मेरे को बताया गया था, कि अंदर आपको घोडे से गुमाया जाएगा, और जब मैं वहां पहुँचा हूँ, हजार रुपे की टिक लोग जोड़े हुए हैं मेरे साथ अभी, वो सारे के सारे इस वीडियो को शेयर करना, और ज्यादा से जादा लोगों तक यह बात पहुचा ना, कि कितने लोग मिससेलिंग करते हैं, ठीक है भाई, आरे, उपर जवाब, तो मैं आज आपको कुफरी के उस सच के बारे में बताने वालों, जो जनरली आपने सुना नहीं होगा, लेकिन जो लोग यहां पर आ रहे हैं, उन सभी ने यहां पर ज़रूर फिल क्या होगा, तो जो जो कुफरी या शिमला में आने की प्लैनिंग कर रहे हैं, और सोच रहे हैं कि एडवेंचर करेंगे, वहां पर जाके, य बहुत अच्छे हैं, जो हमारी सुरक्षा करते हैं, यहां पर आओ, वो व्यक्ति जिसने मेरी टिकेट बनाई थी, जब मैंने उससे यह सारी बात हैं बोली, कि बहुत अंदर कोई भी गुमाने के लिए नहीं लेके गया, तुमने मुझसे बोला था कि गुमाने के लिए ले कि ऐसा है, शांती से निकल जा, बनना मैं और तरीके भी जानता हूँ, तो मतलब एक तो चोरी और उपर से धंकी ओर दे रहा था मेरे से, तो अगर भाई, आप या आपकी फैमिली या फ्रेंड्स, कोई भी, कोई भी शिमला में ट्रिप बना रहा है, प्लैनिंग कर रहे हैं कि हाँ शिमला गूमने चलेंगे, बहुत अच्छे मन से आएंगे, लेकिन भाई जब ऐसी लूट देखेंगे, वहाँ आधा-धा एक गंटे तक तो वेट करना पड़ता भाई, गोडों की 500 रुपे एक परसंड की लेते हैं, फिर वहाँ पर वेट करो, तो मैं आपको टिके एडवेंचर वाली टिकेट, तो एडवेंचर वाली टिकेट को बिल्कुल मत लेना, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लूट है, जो गूमने वाली टिकेट है, जिसमें ये बोलेगा वो आपसे के अंदर गूमाने का 500 रुब है, भाई गूमाने कोई नहीं जाता गूमाने, तक ये बात पहुचाना, शिमला कुफरी में, अगर आना है, गूमने आना है, तो ये टिकेट, गोड़े वाली टिकेट जो बनवाए, वो भी अपने रिस्क पर ये बनवाए, कि आदा घंटे तक वेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, वनना दमकियां देने वाले यहाँ पर ब कुल मत लेना, वहाँ पर गोड़ों की तमाम भीड में लेगे आपको,